नमस्कार, आप देख रहे हैं News4nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। सुशांत सुसाइड और सवाल, अब हर कोई इस तरफ इशारा कर रहा है और हर की नज़र सिर्फ और सिर्फ ये जानने में जुटी हुई है कि आखिर सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड क्यों किया। धीरे-धीरे इसको लेकर कई सारी जानकारियां सामने आ रही हैं और क-, एक में इसमें सबसे ज़्यादा जो टारगेट है वो बॉलीवुड का एक गैंग हो रहा है, जिसमें बताया जा रहा है कि बॉलीवुड का एक गैंग है जो आउटसाइडर को बॉलीवुड में इस्टेब्लिश करने के लिए नहीं देता है और कहीं ना कहीं उस तरीके का तवज्जो आउटसाइडर को नहीं मिलता है और धीरे-धीरे इसकी जानकारी अब सामने आती जा रही है। अब इसमें, अ, जो नया खुलासा हुआ है उसके मुताबिक सुशांत सिंह राजपूत के जो भाई हैं नीरज सिंह बबलू, उन्होंने इस पर बात करते हुए कहा है कि, अ, जिस तरीके से बॉलीवुड के कुछ एक्टर्स खुलकर मुखर होकर सामने आ रहे हैं और ट्वीट करके बॉलीवुड पर अपनी भड़ास निकाल रहे हैं, तो वैसे में अब उन्हें भी शक हो रहा है कि जरूर सुशांत सिंह राजपूत के साथ कुछ सही नहीं हो रहा था और इसी वजह से वो डिप्रेशन का शिकार हो चुका था। उन्होंने ये भी कहा है कि सुशांत सिंह राजपूत की, आ, जो मौत है वो उसी तरीके की मौत है जैसे अभिमन्यु की हुई थी। जैसे अभिमन्यु को सभी लोगों ने घेर कर मारा था, उसी तरीके से बॉलीवुड के गैंग ने सुशांत सिंह राजपूत को घेर रखा था और वो परेशान होकर उन्होंने मौत को अपने गले से लगा लिया है। इसके साथ ही, अ, जितने बॉलीवुड के स्टार्स हैं वो लोग भी बॉलीवुड के ऊपर ही अपनी भड़ास निकाल रहे हैं और सीधा-सीधा आरोप वैसे लोगों पर, वैसे बड़े प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर पर लगाया जा रहा है कि वो लोग सुशांत सिंह राजपूत को काम नहीं देते थे, सिर्फ इसलिए क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत बॉलीवुड इंडस्ट्री से ताल्लुकात नहीं रखते हैं। और, अ, खबर ये भी है कि सुशांत सिंह राजपूत को करीब सात मूवी ऑफर किए गए थे, जिसमें से छह मूवी उनसे वापस भी ले लिया गया था और करीब छह महीने से इसी सब चीज़ों से परेशान चल रहे थे सुशांत सिंह राजपूत और इसलिए वो डिप्रेशन के शिकार थे और उन्होंने, अ, खुद का इलाज भी करवाना शुरू किया था। कई सारी दवाइयाँ भी वो खाते थे। जब पुलिस ने उनके, अ, आवास से उनका शव बरामद किया था तो उसी दरमियान कई सारी दवाइयाँ भी पुलिस के हाथ लगी थी। अब पुलिस भी, अ, तह तक जाने की कोशिश कर रही है। जो खबर मिल रही है उसके मुताबिक, अ, पुलिस उस डॉक्टर से अब बातचीत करेगी जिससे सुशांत सिंह राजपूत का इलाज चल रहा था। शायद हो सकता है उससे कुछ बड़ी जानकारी सामने आ पाए कि उन्होंने पहले से कुछ बताया हो कि किस, अ, मुसीबत से वो गुजर रहे हैं या फिर क्या कुछ उनकी तकलीफ है। इसके साथ ही उनकी जो, अ, करीबी दोस्त हैं रिया चक्रवर्ती, उनसे भी पुलिस पूछताछ करने वाली है और अब ऐसे में लग रहा है कि इन दोनों से पूछताछ करने के बाद कुछ बड़ी जानकारी हासिल हो सकती है। लेकिन फिलहाल जो, अ, तस्वीरें हैं और फिलहाल जो खबर है उससे सिर्फ और सिर्फ ये इशारा इसी तरफ हो रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ बॉलीवुड का गैंग जो था वो सही तरीके से बिहेव नहीं कर रहा था और इसी वजह से सुशांत सिंह राजपूत की मौत हुई है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। bihar झारखंड की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए News4nation।